नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में भारत के प्रसिद्ध स्मारक के बारे में हम बात करेंगे, जैसे कि स्मारक कब बनाया गया, किसने इसको बनाया, किस लिए यह प्रसिद्ध है, सारा का सारा हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि लगातार हम इसी तरीके से वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं। तो सबसे पहला है दोस्तों इंडिया गेट। अगर स्थापना की बात करें तो 1921 में इसकी स्थापना हुआ था। अगर कहाँ पर स्थित है तो राजपथ मार्ग नई दिल्ली में स्थित है। इसके निर्माता कौन थे तो डिजाइनर सर एडविन लुटियंस थे। इसका महत्व क्या है तो ये भारतीय युद्ध स्मारक के रूप में भी जाना जाता है और प्रथम विश्व युद्ध में अपनी जान गंवाने वाले भारतीय सैनिकों की स्मृति में इसको निर्माण किया गया है। दूसरा है दोस्तों लाल किला, 1638 से 1648 इसका स्थापना वर्ष है। स्थान पुरानी दिल्ली में यह स्थित है और मुगल शासक शाहजहां ने इसे बनवाया था। मूल रूप से किला ए मुबारक के नाम से यह जाना जाता था। वास्तव में सफ़ेद था क्योंकि यह चूना पत्थर से बनाया गया था। ती-, तीसरा है दोस्तों ताजमहल, सोलह सौ तिरपन ईस्वी में बनाया गया था। आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसको भी मुगल शासक शाहजहां ने बनवाया था। मुगल वास्तुकला का सबसे बेहतरीन उदाहरण है ये। अगला है दोस्तों आगरा का किला, ये ग्यारहवीं सदी में इसका स्थापना हुआ था। ये भी आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऐसे मुगल ने बनवाया था। इसके महत्व के बारे में देखते हैं तो शक्ति का केंद्र था और यहाँ से पूरे भारत की कमान संभाली जाती थी। मूल रूप से राजा बादल सिंह द्वारा निर्मित है, इसलिए बादलगढ़ भी कहलाता है। सभी मुगल सम्राटों ने इसे बनाने में योगदान दिया और यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में भी यह शामिल है। आगे देख लेते हैं दोस्तों। अगला है दोस्तों बुलंद दरवाज़ा। इसके स्थापना की बात करें तो ये पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में बनाया गया था। दादूपुर फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में यह स्थित है। इसे मुगल शासक अकबर ने बनवाया था। यह दुनिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार है और फतेहपुर सीकरी के मुख्य द्वार पर निर्मित है। मुख्य मंच पर पहुंचने के लिए बयालीस सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं। इसी तरह अगला है चार मीनार। इसकी स्थापना की बात करें तो पंद्रह सौ इक्यावन में यह बनाया गया था। यह हैदराबाद के में स्थित है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने इसे बनवाया था। ये घातक प्लेग के उन्मूलन के लिए मस्जिद को बनवाया गया था। अगला देख लेते हैं दोस्तों फतेहपुर सीकरी। स्थापना इसकी पंद्रह सौ उनहत्तर में हुआ था। <clears throat> Agra में यह भी स्थित है। अकबर ने इसे बनवाया था। ये मुगल राजधानी के रूप में पंद्रह सौ इकहत्तर से पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में स्थापित था। मूल नाम फतेहाबाद था। राजपूत राजाओं के खिलाफ विजय को मनाने और सुरक्षा के लिए यह बनाया गया था। अगला है दोस्तों देख लेते हैं गोल गुंबज। 1626 से सोलह सौ छप्पन ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। जादार गली विजयपुरा कर्नाटक राज्य में स्थित है। इसे मोहम्मद आदिल शाह ने बनवाया था। आदिल शाह और उसकी दो पत्नियों का ये मकबरा है। इसमें एक विन स्प्रिंग गैलरी है। यहाँ थोड़ी सी आवाज़ भी सुनी जा सकती है। आगे देख लेते हैं दोस्तों।
अगला है हवा महल। इसकी स्थापना की बात करें तो सत्रह सौ निन्यानवे में बनाया गया था। यह जयपुर राजस्थान में स्थित है। सवाई राजा प्रताप सिंह ने इसे बनवाया था। इसमें नौ सौ तिरपन खिड़कियों के साथ पाँच मंजिला इमारत है। अनोखी विशेषता इसका एयर कंडीशनिंग प्रभाव है। अगला है दोस्तों जंतर मंतर। 1724 से 1736 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। ये मथुरा, नई दिल्ली, उज्जैन, वाराणसी और जयपुर सभी जगह बनाया गया है महाराजा जयसिंह द्वितीय के द्वारा। जयपुर का जंतर मंतर सबसे बड़ी धूप घड़ी भी है और ये खगोलीय वेधशालाएँ भी हैं। अगला है दोस्तों कुतुब मीनार। इसके स्थापना की बात करें तो ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में बनाया गया था। मेहरौली दिल्ली में ये स्थित है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण कराया था। यह दुनिया की सबसे बड़ी ईंटों से बनी मीनार है और इसकी ऊंचाई तिहत्तर मीटर है। सीढ़ियों की कुल संख्या तीन सौ उन्यासी है। अगला देख लेते हैं हुमायूं का मकबरा। स्थापना पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में दिल्ली में यह भी स्थित है। बिग्गा बेगम ने इसका निर्माण करवाया था। भारत में निर्मित प्रथम उद्यान मकबरा है। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। आगे है दोस्तों एलिफेंटा की गुफाएँ। पाँचवीं और आठवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व में इसका निर्माण किया गया था। मुंबई के महाराष्ट्र में स्थित है। राष्ट्रकूट राजा ने इसका निर्माण कराया था। यह एलिफेंटा द्वीप पर तराशी गई गुफाएँ हैं। इसी तरीके से एलोरा गुफाएँ, ये 600 से 1000 ईस्वी में बनवाया गया था। औरंगाबाद महाराष्ट्र में यह भी स्थित है। राष्ट्रकूट राजाओं द्वारा बनाई हिंदू और बौद्ध गुफाएँ ये हैं। यादव वंश द्वारा निर्मित जैन गुफाएँ भी ये हैं। ये गुफाएँ इस बात की साक्षी है कि तीन धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म एक हैं। अगला है दोस्तों अजंता की गुफाएँ। ये दो से छः शताब्दी ईसा पूर्व में बनाई गई थी। औरंगाबाद महाराष्ट्र में यह भी स्थित है। इसे गुप्त राजा ने बनवाया था। प्रत्येक चट्टान हाथों से तराशी गई मूर्तियों और पेंटिंग बुद्ध और विभिन्न जातक कथाओं का प्रतीक है। ये भी यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल है। अगला है दोस्तों खजुराहो का मंदिर। इसके निर्माण की बात करें तो 950 से 1050 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। ये मध्य प्रदेश में स्थित है। चंदेल राजवंश ने इसका निर्माण कराया था। विशेषता के बारे में बात करें तो कामुक मूर्तियों के साथ उनकी वास्तुकला और शैली के लिए प्रसिद्ध है। हिंदू और जैन धर्म का सही मिश्रण है। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। अगला है चंपानगढ़ पावागढ़ पुरातन पार्क। यह 18वीं और 14वीं सदी में बनाया गया था। पंचमहल गुजरात में स्थित है। स्थापना महमूद बेगड़ा द्वारा किया गया था। इसकी विशेषता है पार्क में पुरातात्विक पार्क में पुरातात्विक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत शामिल है। इसमें स्मारक जैसे अराजक स्थल, प्राचीन हिंदू राजधानी का एक नया पहाड़ी किला और गुजरात की सोलहवीं शताब्दी की राजधानी के अवशेष आदि शामिल हैं। इसी तरह अगला है दोस्तों जामा मस्जिद। इसकी स्थापना सोलह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। यह मध्य दिल्ली में स्थित है। शाहजहाँ ने इसे बनवाया था। यह भारत की सबसे बड़ी मस्जिद भी है। गेटवे ऑफ इंडिया स्थापना की बात करें तो 1924 में इसका स्थापना हुआ था। ये मुंबई में स्थित है। ये इसकी विशेषता है कि मुंबई के ताजमहल के रूप में संदर्भित है।
अगला है दोस्तों लेक पैलेस, सत्रह से सत्रह ईस्वी के बीच इसे बनाया गया था। पिछौला लेक उदयपुर में यह स्थित है। महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने इसका निर्माण कराया था। इसकी उपलब्धियाँ हैं दोस्तों, लेक पैलेस सत्रह और सत्रह के बीच उदयपुर राजस्थान के मेवाड़ के शाही वंश के महाराणा जगत सिंह द्वितीय बासठवें उत्तराधिकारी के निर्देशन में एक ग्रीष्मकालीन महल के रूप में बनाया गया था। इसके संस्थापक के बाद शुरू में इसे जगनिवास या जन निवास कहा जाता था। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। अगला है दोस्तों मैसूर पैलेस, स्थापना हुआ था अट्ठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। यह मैसूर में स्थित है। राजर्षि कृष्णराज ओडेयार फोर्थ ने इसे बनवाया था। <clears throat> Amba विलास पैलेस के नाम से यह पहले जाना जाता था। पैलेस एक तीन मंजिला पत्थर है। ग्रेनाइट के साथ बनाई गई संरचना ग्रे रंग की पाँच मंजिला टावर के ऊपर गुलाबी संगमरमर के पत्थर है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल अठारह सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना किया गया दोस्तों। यह मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी विशेषता के बारे में बात करें तो ये विक्टोरिया टर्मिनल के नाम से पहले जाना जाता था। इसे भी विश्व धरोहर स्थल में शामिल है। यह भारत का सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन भी है। अगला है दोस्तों मेहरानगढ़ महल, स्थापना इसका हुआ था 1460 ईस्वी में। यह भी जोधपुर राजस्थान में स्थित है। राव जोधा ने इसका निर्माण करवाया था। इसकी विशेषता है कि भारत के सबसे बड़े किलों में से एक है। भारत में अच्छी तरह से स्टॉक किए गए संग्रहालयों में से भी एक है। अगला है दोस्तों बहाई मंदिर, इसका निर्माण 1986 में हुआ था। यह दिल्ली में स्थित है फ्लिंट एंड नील के द्वारा। इसे लोटस टेम्पल के भी नाम से जाना जाता है। यह हर धर्म के लिए पूजा और ध्यान के लिए स्थान है। अगला देख लेते हैं दोस्तों। अगला है जैसलमेर का किला, स्थापना हुआ था ग्यारह सौ छप्पन ईस्वी में। यह जैसलमेर राजस्थान में स्थित है। रावल जैसल के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। इसकी विशेषता है कि दुनिया में सबसे बड़ा किले से संरक्षित शहर है। किले के बीच में थार का रेतीला रेगिस्तान भी है। अगला है दोस्तों कुंभलगढ़ का किला, यह पंद्रहवीं सदी में स्थापित किया गया था राज समंदर राजस्थान के द्वारा, मेवाड़ के कुंभा के द्वारा राजस्थान में यह स्थित है। इसकी विशेषता है कि दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पहाड़ी किला है। यह भी विश्व धरोहर स्थल है। भारत की महान दीवार के रूप में भी इसे जाना जाता है। अगला है दोस्तों बड़ा इमामबाड़ा, इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। यह लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी में स्थित है। आसफुद्दौला के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। यह एक सीढ़ी, प्रवेश द्वार, मीनार, मस्जिद और भूल भुलैया वाली भव्य इमारत है। अगला है गोलकोंडा किला, इसकी स्थापना हुई थी सोलह सौ ईस्वी में। यह हैदराबाद में स्थित है। काकतीय राजवंश के द्वारा इसको बनाया गया था। इसकी विशेषता है कोल्लूर खान के हीरे के रूप में जाना जाता है, जिसमें द्वार सहित मंदिर, मस्जिद और अर्धवृत्ताकार गढ़ को सम्मिलित है। अगला है बोम जीसस की बेसिलिका, इसकी स्थापना 1605 में हुआ था। गोवा में यह स्थित है। इसकी विशेषता है भारत के सबसे पुराने चर्च के रूप में विश्व धरोहर स्थल भी है। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं।
अगला और लास्ट है दोस्तों रानी की वाव। यह ग्यारहवीं सदी में बनाया गया था। यह गुजरात राज्य में स्थित है। इसके निर्माण रानी उदयमिता की थी। इसकी विशेषता है दोस्तों लगभग 24 मीटर गहरी विशाल संरचना सोलंकी वंश के राजा भीमदेव के एक यादगार के रूप में है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके चैनल के साथ बन जाएं, क्योंकि लगातार हम इसी तरीके से हर पॉइंट पे आपको वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।